दुबश्कार दोस्तों, आज की टिप है Instead of being adamant for perfection, one should find beauty in imperfection यानि कि पूर्णता के लिए बहुत आगरी होने से बहुत जहतर है कि हम खामियों के बीच में सौंदर्य ढूढ लें हमने अक्सर देखा है कि कुछ लोग हमेशा सब कुछ पूरी तरह प्रामानिक चाहते हैं पूरी तरह संपूर चाहते हैं और इस पूर्णता के लिए, संपूर्णता के लिए जो आगरा मन में पाले रहते हैं तो फिर उन्हें कपड़े भी पूरी तरह व्यवस्ते चाहिए, उनका खानपान भी पूरी व्यवस्ते चाहिए और संबंधों में भी उन्हें पूरी प्रामानिकता चाहिए लेकिन मनुष्य के होने से और मनुष्य के अंदर की भावनाएं होने से जीवन ना गड़ित रह जाता ना विज्ञान याने कि भावनाओं में दो और दो चार नहीं होता हर अव्यक्ति बदलता है उसकी भावनाएं बदलती है और उसके मनों भाव बदल जाते है तो ऐसे में ये बहुत जरूरी है कि हम हर चीट का गड़ती समाधान चाहने की जग है जो कुछ आ रहा है जो जिस रूप में है उसकी यूनिकता को उसकी अद्वितिता को एंजोई करें ये जाने कि जो कुछ होगा उसका अपना एक अलग रूप होगा जैसे नेचर में हम देखते हैं कि एक पेड में लाखु पतियां है लेकिन वो लाख की लार यूनिक हैं वो अलग हैं तो इस तरह हमें ये मांते हुए कि इंपरफेक्शन को एंजोई करना ही जीवन का सही रहसे है और इस तरह से जीवन का आनंद नेना चाहिए धन्यवाद